पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश के करते हैं, जहां पर तख्ता पलट के बाद निशाने पर हिंदू मंदिर आ गए हैं। इस्कॉन ने मंदिरों में तोड़फोड़ का वीडियो जारी किया है। इस्कॉन का दावा है कि कई मंदिरों में आग लगा दी गई। आपको बता दें कि मंदिरों पर हमले तेज हो गए हैं जब से तख्ता पलट हुआ है बांग्लादेश में। हिंसा की आग में झुलस रहा है ये देश। तख्ता पलट के बाद हिंदू मंदिर भी उपद्रवियों के, प्रदर्शनकारियों के निशाने पर आ गए। इस्कॉन ने ये देखिए मंदिरों में तोड़फोड़ का वीडियो भी जारी किया है। इस्कॉन जो कि मंदिर है उसका दावा है कि कई मंदिरों को आग के हवाले प्रदर्शनकारियों ने कर दिया है।
বিচার যেন হয়, যারা এই অগ্নিকাণ্ড করেছে তাদের ফাঁসি হয়। এটা আমরা কামনা হিন্দুরা আপনারা এখন, না হলে আমাদের এদেশের সমস্ত মন্দির
आपको बता दें कि हालांकि लगातार दिल्ली में भी हलचल तेज है। सर्वदलीय बैठक में खुद ब्रीफिंग देते हुए नजर आए हैं विदेश मंत्री जयशंकर। उन्होंने कहा है कि सभी भारतीय सुरक्षित है, लेकिन इस सबके बीच में इस्कॉन का दावा कि बांग्लादेश में तख्तापलट के बाद हिंदू मंदिरों को निशाना बनाया जा रहा है, तोड़फोड़ की जा रही है।
আপনাদের
और ये दावा पेश करते हुए इस्कॉन ने वीडियो भी जारी किया है।
দেখতে পাচ্ছেন এই অগ্নিকাণ্ডতে মন্দির ভিতরে
कई मंदिरों को बताया जा रहा है आग लगा दी गई। तस्वीरें अंदर की आपको मंदिर की नजर आ रही हैं, जहां पर देखिए भगवान की मूर्ति नीचे पड़ी हुई है, तोड़फोड़ की गई है।
জগন্নাথ মহারানী এবং বলদেব সুভদ্রা।
ये मंदिर के अंदर का नजारा है और ऐसा माना जा रहा है कि ये जो वीडियो है ये इस्कॉन की तरफ से जारी किया गया है।
জয় জগন্নাথ স্বামী কি। দুর্বৃত্তরা তারা আগুন দিতে পারে, কিন্তু ভগবানকে তারা কখনো
ये दावा पेश किया गया है इस्कॉन की तरफ से, जिसमें मंदिर के अंदर तोड़फोड़ की तस्वीरें आपको नजर आ रही हैं।
তার প্রমাণ।
कई मंदिरों को उपद्रवी प्रदर्शनकारी निशाना बना रहे हैं। आपको बता दें कि हिंसा की आग में झुलस रहा है बांग्लादेश इस वक्त।
দেখেন তারা আমাদের ভগবানের কি অবস্থা করে
सड़कों पर हिंसा हो रही है, संसद में लूटपाट, पीएम आवास पर लूटपाट, आगजनी और इन सब के बीच में मंदिरों को भी प्रदर्शनकारी निशाना बना रहे हैं।
এত আগুনের মধ্যে ভগবান তার নিজেকে নিজে ছোট আগুন তার সেবা করার মতো।
तो बांग्लादेश में कई जगहों पर हिंदू समुदाय को भी निशाना बनाया गया है। आवामी लीग से जुड़े दो हिंदू नेताओं की हत्या कर दी गई है। विरोध प्रदर्शन के दौरान हिंदुओं के घरों और मंदिरों पर हमले हो रहे हैं। विशेष रूप से इस्कॉन और काली मंदिर को निशाना बनाया गया है। हरधन रॉय नामक हिंदू पार्षद को रंगपुर में मारे डालने की भी खबर है, यानी कि उसे मार दिया गया है। बताया जा रहा है कि वहां हिंसा की आड़ में हिंदू पत्रकार की भी हत्या हुई है। रायगंज प्रेस क्लब को घेर कर प्रदर्शनकारियों ने पत्रकार प्रदीप कुमार भौमिक को मार डाला। तो उपद्रवी किस तरीके से खून के प्यासे हो गए हैं, सड़कों पर आगजनी हो रही है, हिंसा हो रही है। इन सब के बीच में आपको बता दें कि हिंदू समुदाय को भी निशाना बनाया जा रहा है। आवामी लीग से जुड़े दो हिंदू नेताओं की हत्या कर दी गई। विरोध प्रदर्शन के दौरान हिंदुओं के घर को निशाना बनाया जा रहा है, मंदिरों में तोड़फोड़ की जा रही है। इस्कॉन और काली मंदिर को निशाना बनाने से चूक नहीं रहे प्रदर्शनकारी उपद्रवी। हरधन रॉय नामक हिंदू, जहां पर तस्वीर आपके सामने है, पार्षद को रंगपुर में मार डाला गया। बताया जा रहा है कि वहां पर हिंसा की आड़ में हिंदू पत्रकार की भी हत्या कर दी गई। रायगंज प्रेस क्लब को घेर कर प्रदर्शनकारियों ने पत्रकार प्रदीप कुमार को मार डाला है।
अब माइनॉरिटीज़ की ज़िंदगी वहाँ खतरे में है। मैं समझता हूँ भारत सरकार को आ, सभी स्टेप्स लेने चाहिए ताकि जो माइनॉरिटीज़ हैं उन पर हमले हो रहे हैं उनको बचाया जाए और वहाँ की फ़ौज हालात को जल्दी से जल्दी अंडर कंट्रोल लाने की कोशिश करे।
और न्यूयॉर्क तक पहुंच चुकी है।